हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary khushi makeovers से वेलकम टू माय चैनल. तो आज मैं आपके साथ में अपनी एक स्किन केयर शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले करूँगी मैं bleach, क्योंकि फेस ना बहुत ही ज़्यादा डल हो रहा है और बहुत ही ज़्यादा ना आ, मतलब क्लीन करना है फेस मुझे, क्योंकि हम लोग गोवा गए थे तो उससे ना बहुत ज़्यादा सन टैन वगैरह आ गया है। तो किस तरीके से कौन सी bleach करूँगी वो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो bleach जो मैं करने वाली हूँ वो है VLCC की इंस्टेंट ग्लो डायमंड bleach, जो बहुत अच्छी है, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से वाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग की साइड लेकर जाती है। तो इसमें जो आ रहा है वो आएगी देखिए इस तरीके से ना इंस्टेंट ग्लो डायमंड bleach का ये आ, 220 ग्राम का एक इतना बड़ा डिब्बा आएगा और उसके अलावा आएगा इसका एक्टिवेटर। तो ये आप लोगों को मिलेंगे और आप देख सकते हैं ये है आपका प्री bleach क्रीम और पोस्ट bleach पैक। तो ये आपको बाद में करना है। और चलिए मिक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्रीम लेंगे और क्रीम से जो है वो हम लोगों को अपने फेस के अकॉर्डिंग, मतलब जितना हमारा क्वांटिटी है हमारे फेस पे हमें bleach करनी है जितनी, उस हिसाब से हम लोगों को bleach निकालनी है। तो मैं फेस और नेक के हिसाब से ले रही हूँ, तो मैं दो चम्मच जो है वो निकाल रही हूँ इस तरीके से। तो मेरे फेस और नेक पे बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो अब एक्टिवेटर मिक्स करेंगे। तो एक्टिवेटर जो है वो हम लोगों को बहुत ही कम डालना है। ढक्कन है उसी के अंदर हम लोगों को ना थोड़ा सा निकालना है। आप देख सकते हैं कितना, मतलब कि बहुत ही कम। अगर आपके बाल फेस पर बहुत ज़्यादा हैं तो थोड़ा ज़्यादा निकालिए, अदरवाइज आप थोड़ा कम ही निकालिए, क्योंकि मेरे फेस पर बाल नहीं है ज़्यादा तो मैंने थोड़ा सा ही निकाला है, मतलब दो तीन चुटकी मैंने ये निकाला है। बहुत अच्छे से हम लोगों को मिक्सिंग करनी है। तो मिक्सिंग इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पाउडर को और इस क्रीम को बहुत अच्छे से हम लोगों को मिक्स करना है। bleach की एप्लीकेशन से पहले हम लोग प्री और पोस्ट वाला काम कर लेते हैं। तो सबसे पहले ना प्री bleach क्रीम जो है उसकी हमें मसाज करनी है अपने फेस पर। और जब हम bleach को लगा लेंगे, जो हमने मिक्सिंग की है उस bleach को जब हम लगा लेंगे तो उसके बाद हमें पोस्ट वाला काम करना है। तो पहले प्री वाला काम करते हैं। तो सबसे पहले जो है वो हम लोगों को फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है इस तरीके से। फेस को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। प्री bleach क्रीम है उसको हम कट करेंगे इस तरीके से। छोटा सा पाउच में निकलती है और इसको हम लेंगे अपने हाथ पर इस तरीके से ना हम लोग इसको हाथ पे ले लेंगे और उसके बाद करेंगे इसकी मसाज। तो इसकी अच्छे से जो है वो हम लोगों को अपने फेस पे मसाज करनी है। इससे क्या होगा, इससे आपकी स्किन ना प्रोटेक्ट हो जाएगी कि bleach के अंदर जो अमोनिया होती है ना वो कभी कभी हम लोगों को जो है वो नुकसान देती है स्किन को किसी किसी की, और किसी किसी की स्किन ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी होती है। तो अगर ये आप कर लेंगे तो आपकी स्किन पे एक तो bleach बिल्कुल भी लगेगी नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा इरिटेट नहीं करेगी और आपकी ना bleach का रिजल्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो आज मैं आपको प्रॉपर तरीके से आप लोगों को bleach करना बता रही हूँ, किस तरीके से हम लोगों को जो है वो bleach करनी चाहिए। तो देखिए इसकी ना थोड़ी देर मसाज करेंगे, मुश्किल से दो से तीन मिनट।
तो मैं जो हूँ स्पंज से क्लीन कर रही हूँ। क्लीन भी कर सकते हैं आप, फेस धुल के भी आ सकते हैं। तो जितनी भी डर्ट वगैरह हमारे फेस पे थी वो सब बहुत अच्छे से ना रिमूव हो गई है, आप देख सकते हैं। बहुत ही गंदगी जो है ना वो फेस पर निकल कर आती है। जितनी भी हमारे फेस में गंदगी होगी वो सारी इससे निकल जाएगी और ब्लीच का जो रिजल्ट है ना वो बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद एप्लीकेशन करेंगे ब्लीच की, जो हम लोगों ने ना बाउल में देखिए आप लोग देख सकते हैं मिक्सिंग करके रखी है ना, इसकी एप्लीकेशन अब हम लोगों को करनी है। तो आप देख सकते हैं मैं अपने फेस को ना बहुत अच्छे से वॉश करके आई हूँ नॉर्मल वाटर से। तो मैंने अपने फेस को ना हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सुखा दिया है, क्योंकि अगर हमारे फेस पर मॉइस्चर रहेगा ना तो हमारी ब्लीच बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। फिर उसके बाद जो है अब हमने जो ये मिक्सिंग की थी इसकी एप्लीकेशन हम लोगों को करनी है अपने फेस पर। और मैं आप लोगों को बोलूँगी कि आप फिंगर की हेल्प से ही करें, क्योंकि फिंगर की हेल्प से ज़्यादा अच्छा स्किन पे ना रिजल्ट आता है। ब्रश वगैरह से आप लोगों को ब्लीच नहीं लगानी चाहिए। कुछ लोग बोलते हैं कि ब्रश से ब्लीच लगानी चाहिए। अगर आप घर पे भी ब्लीच लगा रहे हैं ना तब भी आप फिंगर से ही लगाइए, और पार्लर पे भी अगर आप रख रहे हैं तो आप लोग जो है अपनी ब्लीच को फिंगर से ही लगाइए। तो ब्लीच की जो एप्लीकेशन है वो मैंने कर ली है, आंखों से बचाकर और होठों से बचाकर मैंने किया है। और मैं आपको बता दूं, आप अपने फुल बॉडी में कहीं भी ब्लीच कर सकते हैं, बहुत अच्छा रहता है। हाथों पर भी कर सकते हैं, पैरों पर भी कर सकते हैं, बॉडी में भी कर सकते हैं। और अगर आप ब्लीच कर रहे हैं तो आप अपनी बैक में भी ब्लीच कर सकते हैं। बट क्या होता है ना, घर पे जब हम लोग ब्लीच करते हैं तो बैक में हो नहीं पाती है, क्योंकि बैक पर हाथ ही नहीं जाता है। तो वो मैं दस मिनट अपने फेस पर रोकूंगी और दस मिनट के बाद मैं इसको जो है रिमूव कर दूंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, पाँच मिनट के ब्रेक में, जैसे कि इसको लगाए हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं, तो हमें एक बार ना इस पर फिंगर जरूर फेरनी चाहिए इस तरीके से राउंड राउंड। उससे क्या होता है, हमारे ना फेस में ये बबल टाइप के जो आए हैं, जो बाल हमारे होते हैं ना, उनको ब्राउन करती है, क्योंकि ये तो ये बबल टाइप के उठाती है, तो वो एक बार बबल ना फिर दोबारा से सेट हो जाते हैं। तो ब्लीच का जो रिजल्ट है ना वो और भी अच्छा आता है। तो छोटे छोटे से टिप्स हैं जो हम लोगों को करने चाहिए। प्लस आंखों में बहुत ज़्यादा लगती है, आप लोगों को पता ही है कि ब्लीच जब हम करते हैं ना घर पर भी, तो आंखों में बहुत ज़्यादा लगती है। तो अगर आप पार्लर पे कराते हैं तो पार्लर वाले ऑलरेडी आई पैड लगा देते हैं आंखों पे, या वो बोलते हैं कि आप आंखें बंद रखिए, क्योंकि जब कोई दूसरा काम करता है तो आपको आंखें खोलने की जरूरत नहीं है, आंखें बंद करके और दूसरा आपके लगा देता है। बट आप जब खुद लगा रहे हैं ना तो आपकी आंखें क्योंकि खुली रहती हैं, क्योंकि आप ही देख देख के लगा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो आप लोगों को ना अपनी आंखों पे आई पैड रख लेने चाहिए। आई पैड क्या होता है, आ, या तो आप ना कॉटन पैड आते हैं, उसमें गुलाब जल मिक्स करके और अपनी आंखों पर रख लीजिए, या फिर जो खीरा होता है, कुकुम्बर जो होता है, उसकी स्लाइस काट के आप अपनी आंखों पर रख सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप रखेंगे तो आपकी आंखों में ना ठंडक आएगी और आपकी जलन नहीं होगी, जो मेरे भी हो रही है इस टाइम, क्योंकि मैं आज आपको मैं लगा कर दिखा रही हूँ, वरना मेरा तो पार्लर है तो बच्चे ही लगा देते हैं पार्लर के। इसको पाँच मिनट और वेट करती हूँ, उसके बाद इसको रिमूव करती हूँ। तो दस मिनट हो गए हैं, अब मैं इसको ना रिमूव करती हूँ। तो हम लोगों को ना एक स्पैचुला लेना है जिससे हमने मिक्सिंग की थी और उससे ना हमें मोटी मोटी हटा लेनी है ब्लीच। देखिए इस तरीके से ना स्पैचुला की हेल्प से ना बहुत अच्छे से ब्लीच रिमूव होती है। तो इस तरीके से आप ना अपने फेस से जो है जितना भी निकाल सकते हैं उतनी आप इसको निकाल दीजिए स्पंज से। तो इसको हटाना ना बहुत ईजी हो जाएगा आप, क्योंकि बहुत सारी तो ये स्पंज उससे ही हट गई है स्पैचुला से ही। तो आप इसको बहुत ईजीली आप हटा पाएंगे। इसको मैं पहले रिमूव कर लेती हूँ और फिर उसके बाद मैं फेस धुल के तब आपको दिखाती हूँ। तो आप लोग ना देख सकते हैं मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है बहुत अच्छे से। पानी से ज़रूर वॉश करें, ब्लीच करने के बाद ना पानी से ज़रूर वॉश करें आप अपने फेस को। ये पैक है और इस पैक को हम लोग ना अपने फेस पर लगाएंगे। तो इसके अंदर आप लोगों को पैक मिलेगा, उस पैक को हमें यूज़ करना है। तो पैक की एप्लीकेशन करनी है हमें इस तरीके से, इसके अंदर पैक निकलता है। पैक की भी एप्लीकेशन कर ली है। इसको मैं कम से कम 10 मिनट अपने फेस पर रोकूंगी और उसके बाद इसको भी जो है हम लोग वॉश कर देंगे। तो पैक जो है वो 10 मिनट मैंने रोक लिया है और उसके बाद अब मैं इसको रिमूव करूंगी बहुत अच्छे से, ओनली फॉर स्पंज की हेल्प से, क्योंकि बहुत इजीली ना रिमूव हो जाता है। देखिए इस तरीके से ना, तो आप देख सकते हैं पैक ना मैंने रिमूव कर लिया और कितनी बढ़िया मेरी स्किन हो गई है, कितनी बढ़िया हो गई है ब्लीच करने के बाद मेरी स्किन, आप देख सकते हैं। वाह, कितनी अच्छे से ना चमक आ गई है फेस पर, कितनी बढ़िया हो गई है स्किन। इसके बाद अगर आप लोगों के पास कोई एक अच्छा टोनर हो तो आप लोग टोनर जरूर यूज़ करें। तो मैं यहाँ पे ना Good Vibes का Green Tea टोनर यूज़ कर रही हूँ। बहुत अच्छे टोनर होते हैं Good Vibes के। टोनर लगाना ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ब्लीच कर रहे हैं घर पर तो आप लोगों को ना टोनर जरूर रखना चाहिए। वैसे भी हम लोगों को टोनर ना ज़्यादा यूज़ करना चाहिए अपने फेस पर, दिन में कम से कम दो बार। तो अभी जो है मैं अपने फेस पर ना, वाह, इस तरीके से मैंने ये Green Tea टोनर जो है वो यूज़ किया है। काफ़ी पसंद है मुझे टोनर जो है। और स्प्रे वाली बोतल का अगर हम लोग टोनर यूज़ करते हैं ना तो हमारे रोम छिद्र के अंदर जाता है वो टोनर और हमारी स्किन को ना बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करता है और हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा अच्छे से हाइड्रेट करता है। तो इस तरीके से ना कोई भी एक अच्छा सा टोनर हम लोगों को यूज़ जरूर करना है। और इसको ना हमें ऐसे ही पाँच मिनट अपनी स्किन के अंदर ना सूखने देना है। ये पेनिट्रेट हो जाएगा स्किन के अंदर और इसको अच्छे से ना सूखने देते हैं अभी।
तो आप लोग देख सकते हैं पाँच मिनट में ही ना ये टोनर स्किन के अंदर बहुत अच्छे से पेनिट्रेट हो गया। अब इसके बाद हम लोगों को जो है वो एक सनस्क्रीन लोशन यूज करना है, जो भी हमारे पास हो। तो ये ये है Good Vibes की सनस्क्रीन जो बहुत अच्छा है और ये जेल क्रीम है, बहुत अच्छी होती है, मैं आप लोगों को बता दूं। और ये SPF 50 के साथ में आई है। तो इस तरीके से हम लोग जो है देखिए थोड़ा सा सनस्क्रीन लेंगे और हम लोगों को ये अपने फेस पे लगा लेनी है इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं सनस्क्रीन मैंने लगा ली है और बहुत ही अच्छे से ना ये मेरी स्किन पे जो है वो पेनिट्रेट हो गई है। ब्लीच करने के बाद तो हम लोगों को सनस्क्रीन जरूर लगानी चाहिए। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। सभी प्रोडक्ट के लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। काफी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है सभी प्रोडक्ट के ऊपर, प्लस मेरा coupon code भी आप लोगों को मिल जाएगा जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट अलग से मिलता है। तो I hope कि ये स्किन केयर आप लोगों को पसंद आई होगी। काफी दिन से आप लोग कमेंट कर रहे थे तो मुझे लगा कि चलिए आप लोगों के साथ में ये शेयर करना चाहिए। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो please like, subscribe and share my channel. और जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम पे मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बताइएगा जरूर वीडियो कैसी लगी। Bye bye.